अक्सर मैं अपने चैनल के अंदर AC के बारे में बात करता हूँ पर क्या आपको पता है आपका खुद का भाई कौन सा AC इस्टमाल करता है फिलाल आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा मैंने कौन सा AC परचीस किया अपने लिए और इस AC को कैसे मेरे घर पे मैंने इ कि सब कुछ रहने वाला है वैसे यह कौन से model का AC है और और कौन सा AC मैंने परचीस किया यह सब कुछ आज के वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा कौन सा AC पांच AC लेना है यह कुछ नहीं रहेगा आज की वीडियो में सिर्पर सिभ आपके भाई का जो AC है इसका installation प्रॉसेस एन मॉडल कौन सा है क्या क्या फीचर से सब कुछ आज के इस वीडियो में रहने वाला बढ़ आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आप अभी तक लाइक ने किया लाइक कर दो अगर आप चैनल में पहली बार आए हो तो इसका कैपसिटी जो है 1.5 टन का है यह 3 स्टार का एसी है अब मैंने 3 स्टार क्यों लिया मैं इससे बढ़ा भी ले सकता था यह फिलाल इस्टालेशन कर लेते हैं और कितना प्राइस कितना कॉस्ट मुझे देना परा वो भी मैं वीडियो के अंद तक आपको बताऊंगा लेस् जैसे कि मैंने ओडर दिया था टाइम देख सकते हो और यह भाई है हमारे जो इंडोर यूनिट है इसको ओपेंड करने में लगे हुए है और इसके अंदर में बहुत कुछ आता है मैं आपको एक के बाद एक दिखाऊंगा कि कैसा क्या कुछ आता है अगर आप सैमसॉंग का इसी इंस्टॉल कराना चाते हो जैसे कि देख सकते हो इन्होंने ओपेंड कर दिया है हमारा इसी और यह कुछ इसका इंडोर यूनिट का लूक है जैसे कि आप देख सकते हो और मैंने यहाँ पे जो लिया था इसका एक फ्लावर डिजाइन वाला आता है वही मॉडल लिया ताकि देखने में और भी अच्छा लगे मुझे वाइड वाला उतना पसंद नहीं रहता है इसलिए मैंने इस डिजाइन को ही चूज किया था इन्होंने इनको पलट भी दिया देख सकते हो इसका बैक पॉर्षन कुछ ऐसे डाइप का लुक देता है और यह अभी नाप भी यह कुछ ऐसे टाइप में लगेगा तो यह अभी सीधा है कि नहीं देख रहे है चलिए मैं आउटडोर यूनिट आपको दिखा देता हूँ अगर सैमसॉंग का एसी लेती हो तो इसका आउटडोर यूनिट कुछ ऐसे टाइप कराएगा मुझे बहुत आच्छे के साइड म इन लोगोंने बलیک कबर भी दिया है जो कि बहुत इसी एसम नहीं लगता है और यहाएग किट मिलता है उसके अंदर में आपको ट्रिपल एफ भैटरी भी दिया गया जो कि आपको एसी डाइप का पात को मिल जाएगा जैसे देख सकते हो और यह हमारा स्टेंड जो कि इसी का stand और यह कुछ ऐसे डाइब में दिखता है मैं आपको फिलाल दिखा दे रहा हूँ अब यह मेरा जो है बैटरी आया है वो रिमोट में आपको देना है अब भाया हमारे उठ चुके है और यहां पर ड्रील करना भी स्टार्ट कर दिया क्यूंकि अभी एसी लगाते वक्त घर गंदा ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता इसी वजह से भाई हमारे जो है ड्रील का आउट्डोर यूनिट अ क्यूंकि इसमें अभी कनेक्शन देना भी बागी है एक तरफ भाई हमारे यहां पर जो इंडोर यूनिट है उसमें कनेक्शन दे रहे है और अगर आप देखते हो तो इसमें एक कनेक्शन आपको करना रहता है नहीं तो यह सी श्टार्ट नहीं होगा जो हमारा आउट्डो connection हो रहा है और इस वेर को लगाने के बाद ही हमारा जो इसी है वो अभी उपर लगने के लिए तयार हो जाएगा और भाई हमारा अभी pipe को भी ठीक कर रहा है बिकाज यही जो pipe यही जाएंगे और डायरेक्ट जाके यह आपके copper pipes के साथ outdoor unit के साथ connect होंगे जैसे कि यह अभी देख पा रहे हुआ and finally सब कुछ हो जाने के बाद हमारा जो indoor unit है उसका जो wire and pipes है वो अभी बाहर निकाले जाएंगे because यह outdoor unit के साथ connect भी होंगे जैसे कि आप देख पा रहे हो and stand के उपर में अभी यह जो मेरा unit है यह दूनों धीरे से बिठाने वाले जैसे के देख पा रहे हो pipe जो है वो बाहर जा रहा है और यह pipe अच्छी तरीके से बाहर जा भी चुका है और stand में यह fit हो जाता है अच्छी तरीके से के लगा देते हैं खेर मेरा यहां से ले जाना safety था गाईज मैंने पहले सो चाथा कि मैं window की उपर में लगाऊंगा आउट्डोर यूनिट है लेकिन मेरे पिताजी ने बोला कि आप तुम इसको थोड़ा से उपर में लगा दू ताकि अच्छा रहेगा और वो safety भी रहेगा क्योंकि आपको तो पता ही रहना चाहिए कि safety बहुत जादा जरूरत होता है हमारे लिए अब outdoor unit को मैंने ठीक उपर में जटकी उपर में जो और एक छोटा घर है उसके उपर में ही मैंने यहां पे mount करवाया इन लोगोंने मुझे दूसरा stand प्रोवाइट कराया था because इसके सा unit अभी ऐसे लगेगा मैं उपर में चला गया था और यहां से मैं भी देख रहा था कि भई मेरा unit सही से यहां पर लग जाए जैसे कि आप देख भर हो मैं उपर में खराओ और यह finally मेरा Samsung का जो outdoor unit है यह stand के उपर बिटकिया है यह मेरा Lloyd का stand था and बहुत ही ज्यादा यह अच् बहुत उपर में बैटे थे वो outdoor unit के बॉक्स में आपको यह copper bend pipe मिल जाते है with protection देख सकते हो बहुत बढ़ी आए यह टेप भी आपको अलग से पैसा देना पड़ेगा क्योंकि installing का टेप है यह मैंने यहाँ पे एक plug भी ले आया था 16M का यह मेरे साथ नहीं था AC के box में आपको अलग से purchase करना पड़ेगा देख सकते हो और मेरे पिताजी जो थे वो उपर में चरके इस AC को साफ भी करने लगे थे कैर बहुत ज़्यादा मसक्कत के बद अच्छी तरीके से मेरा जो AC था वो अभी installed हो चुका था और इसका final look कुछ दिखने में ऐसे type का था देख सकते हो और मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ था यह लग जाने के बाद क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा क्योंकि यह जो मेरा AC था यह एक convertible AC था जो कि 1.5 टन का 5-in-1 inverter split AC था और यह AC बहुत अच्छे features लिकर आते हैं लाइक यहाँ पर आपको 43% faster cooling देखने को मिल जाता है digital inverter technology इसके अंदर है anti-bacterial filter देखने को मिल जाता है 3 step auto clean के साथ आता है जहाँ पर आपका AC जो है auto clean हो जाता है 5 step convertible mode है जिसमें आपको 40% से 120% तक यहाँ पर basic needs देखने को मिल जाता है मैं आपको बता दो यह जो Samsung के AC होते हैं यह आपको ज्यादा तर stores में नहीं मिलते है ज्यादा तर online या फिर कोई digital store जैसे की Reliance Mart Reliance Geo Mart पर फिर Chroma पर आप इन AC को purchase कर सकते हो Samsung specially कुछ ऐसे year या फिर ऐसे months होते हैं उनमें ही अपना AC manufacture करता है इनके AC के जो manufacture होते हैं बहुत ही कम amount पर होता है इसके बजाए Samsung के AC के price इतना ज्यादा हाई रहते है इसका original price जो है 40,000 रुपिया के आप सास में है क्योंकि 39,990 रुपीज अभी दिखा रहा है मैंने डिलाइस digital से इसको purchase किया देना परेगा जब भी कोई आता है वो देना ही पड़ता है देना आपको pipe के पैसे tape के पैसे यह सब कुछ मिला के और हाँ जो stand है उसके भी पैसे आपको देना परेगा क्योंकि जो stand है वो कोई भी AC brand नहीं देते है अपने AC के साथ तो आपको अलग से purchase करना पड़ता है एंड मुझे थोरा बहुत और भी tape के पैसे देना पड़े थे एंड एंड मैंने 16 amp के जो plug यह उसको भी purchase किया था सो कुल मिला कि मेरा टोटाल यहाँ पे installation charges 21-22 रूपया तक पड़ा था वैल आप बताओ अगर आपके भगन में AC है कौन सावाल AC आप इस्टमाल करते हो क्या आपके पास Samsung का AC है comment box में जरूर बताना और हाँ LG के AC के भी reviews बहुत जल्दी हमारे चैनल में आ रहे है तो इसके सब्सक्राइब करके रखना ऐसे लिटेस वीडियोज आपको और वे मिलते रहेंगे